जय श्री महाकाल दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है Laptop Wala. चलिए दोस्तों, तो आज मैं जो हमारी सीरीज़ चल रही है लैपटॉप वाले में, जो photoshop की, उसी के आगे बताने वाला हूँ। तो आज का दिन एक जनवरी है, तो जो न्यू वर्ष, नया साल, ईस्वी न्यू वर्ष, क्योंकि हमारा तो हिंदुओं का आता है गुड़ी पड़वा पर, पर ईस्वी न्यू वर्ष को जो जो लोग मानते हैं उन सभी लोगों को हैप्पी न्यू ईयर मेरी तरफ से, लैपटॉप वाले टीम की तरफ से आपको हैप्पी न्यू ईयर। और आप लोग जो इतना प्यार यूट्यूब चैनल पर मुझ पर बनाए हुए हैं, तो उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों कि आकर मेरी वीडियो देख रहे हैं आप लोग, कुछ ना कुछ तो देख ही रहे हैं, तो उसके लिए भी आपका बहुत बहुत धन्यवाद कहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो स्टार्टिंग में हम वापस से photoshop खोल लेते हैं, क्योंकि मेरा लैपटॉप भी अभी पता नहीं क्या काम चल रहा था, काम हो गया उसमें भी, उसकी हिंज टूट गई है, तो उसका भी मैं कुछ कह नहीं सकता कब तक चलेगा, इसलिए जैसे तैसे मैं चला रहा हूँ चीज़ें। तो photoshop हमने यहाँ से ओपन कर लिया है। अब इसके बाद मैं आज कौन से टूल के बारे में बता रहा हूँ, आज बेसिकली मैं ज़्यादा लंबा चौड़े वीडियो नहीं बनाना चाहता हूँ, इसलिए बिकॉज न्यू ईयर भी है, मुझे भी जाना, आप लोगों को काम होगा, तो इसलिए मैं सिर्फ आपको कुछ थोड़ी बहुत चीज़ें, छोटे मोटे जो टूल है इसमें, उसके बारे में बेसिक जानकारी दे देता हूँ, क्योंकि उसका बेसिक ही यूज़ है, ज़्यादातर बड़ा यूज़ नहीं होता है दोस्तों, बट वो भी काम के है, इसलिए उसके बारे में बता देता हूँ। तो कोई से भी मैं एक इमेज ओपन कर लेता हूँ। तो सबसे पहले कंट्रोल ओ कर देता हूँ मैं, इमेज ओपन या फिर डबल क्लिक करके, वो सब तो आपको पता ही होगा, इतने टाइम से आप देख रहे हैं तो इस सीरीज़ को। यहाँ से मान लेते हैं हम ये वाली इमेज ओपन कर लेते हैं डबल क्लिक करके। चलिए दोस्तों, तो ये आ चुकी है। अब मान लेते हैं इस इमेज में दोस्तों हमें जूम करना है, तो जूम करने के लिए क्या करते थे हम, स्क्रॉलिंग करते थे, ठीक है दोस्तों। माउस रहता है तो उसके जो पहिया रहता है स्क्रॉल कर लेते हैं ऊपर नीचे अप डाउन, तो उससे हो जाता है जूम कंट्रोल करके जो हम करते हैं। या फिर हमारा जो आपका लैपटॉप होगा उसमें जो आपका टच पैनल होता है उसको आप ऊपर नीचे करेंगे तो इस टाइप से जूम हो जाएगा, मतलब जूम आउट, जैसे मोबाइल में आपकी screen zoom in zoom out करते हैं उस टाइप से हो जाएगा। बट उसके लिए photoshop में एक चीज़ दे रखी है जिसका हम यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर जो है, यहाँ पर आइए, तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा एक मैग्नीफायर बन के, तो ये टूल बेसिकली इसका नाम है जूम टूल। तो जूम टूल यहाँ पर आप मान लीजिए आपके जो माउस होता है उस पर आपका राइट क्लिक होता है, राइट नहीं बेसिकली सॉरी सर, तो लेफ्ट जो होता है वहाँ पर आप क्लिक करेंगे, जैसे जैसे क्लिक करेंगे तो ये देखिए प्लस आइकन बना हुआ है इसमें, तो ये जूम हो गया। अब मान लीजिए जूम आउट करना, तो उसके लिए क्या करेंगे, कंट्रोल दबाएंगे दोस्तों, तो कंट्रोल से ये होगा नहीं क्योंकि ये मूव टूल यूज़ हो जाएगा, तो इसलिए आप अल्ट दबाइए। अल्ट दबाने के बाद वापस से ये देखिए यहाँ माइनस आ गया, तो वापस आप इस पर टच कीजिए, ये देखिए तो ये वापस से इस टाइप से जूम आउट हो जाएगा। तो ये छोटा सा यूज़ है इसका, ज़्यादा बड़ा कोई नहीं है, तो आप जैसे आपको लगता है उस टाइप से यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा फिर हम दूसरे टूल पे जाते हैं, तो एक ये टूल है, इसको बोलते हैं hand tool. Hand tool basically हाथ। अब मान लीजिए मुझे ये ऊपर नीचे, मैं इसका नीचे से जूम कर लिया पहले मैंने इमेज को, अब ऊपर नीचे के तो इससे कर ली, बट मान लो मेरे को ये इमेज को यहाँ से यहाँ लेके आना है, यहाँ से यहाँ लेके आना है, तो ये मैं मूव टूल से नहीं कर सकता दोस्तों।
क्योंकि मूव टूल से अगर मैं करना गया, लेफ्ट क्लिक किया या फिर यूँ करने गया तो क्या बता देगा, एरर। तो एरर क्या है, कुड नॉट यूज़ द, क्योंकि बिकॉज ये लेयर लॉक्ड है। बट लॉक्ड लेयर को भी अगर मुझे यहाँ से यहाँ मूव करना है तो उसके लिए बेसिकली मुझे करना है हैंड टूल का यूज़। हैंड टूल लाना है, उसके बाद मेरे को राइट क्लिक करके क्या लेफ्ट क्लिक करके यहाँ यहाँ जहाँ पर भी मैं करना चाहूँ वो हैंड टूल की वजह मैं कर सकता हूँ यूज़ दोस्तों। तो ये इतना सा यूज़ है इसका, हैंड टूल का एक्चुअल यूज़ बस इतना ही होता है, ज़्यादा कुछ यूज़ नहीं होता है इसका। यहाँ से हम फुल स्क्रीन, प्रिंट साइज़ ये सब हम कर सकते हैं, पर इसका आपको बिल्कुल यूज़ नहीं आएगा। मैं डायरेक्ट आपको कह देता हूँ कि आप इसमें बचने की ज़रूरत ही नहीं है आपको। इसके बाद आते हैं दोस्तों, ये है हमारे पास टेक्स्ट टूल। तो आपने टेक्स्ट टूल तो सुना ही होगा, आप एडिटिंग करते हैं या कुछ भी करते हैं कहीं पर भी, टेक्स्ट टूल का यूज़ क्या आता है, लिखने के काम का ओनली। तो यहाँ पर मान लीजिए मुझे कुछ लिखना है, तो ये देखिए यहाँ पर लिखने में जैसे मैंने टैप किया, टच किया इस पर, तो यहाँ पर देखिए एक न्यू लेयर आ गई है टेक्स्ट करके। टेक्स्ट करके लेयर बन के आ चुकी है। इस पर हम मान लीजिए मैं लिख देता हूँ कैप्स लॉक एस Laptop Wala, और अभी मैं कंट्रोल ए कर देता हूँ इसको सिलेक्ट करने के लिए, बिकॉज ये आपको दिख नहीं रहा होगा कहाँ है, तो मुझे भी नहीं दिख रहा है क्योंकि बिकॉज इसकी साइज़ बहुत छोटी है। तो इसके लिए पहले मैं साइज़ इसकी बढ़ा लेता हूँ, इंक्रीज़ कर लेता हूँ। इसके बाद भी ये साइज़ देख लीजिए थर्टी के बाद भी इतनी छोटी दिख रही है मुझे, तो और बड़ी कर देता हूँ मैं, ये इतनी बड़ी हो गई। अब ये देखिए यहाँ पर आ चुके हैं, ये आ गई ये Laptop Wala. अब मान लीजिए इसका मेरे को कलर चेंज करना, तो यहाँ से मैं अगर कलर चेंज करने जाऊँगा दोस्तों डायरेक्ट, मान लीजिए डायरेक्ट मैं ब्लैक करता हूँ ना, ओके, तो ये यहाँ से चेंज नहीं होगा। इसके लिए मुझे इसको है ना पूरे को सिलेक्ट करना है, या तो आप लेफ्ट क्लिक करके इसको इस टाइप से खींचेंगे तो ये हो जाएगा दोस्तों। तो यहाँ से फिर आप कलर चेंज कर सकते हैं, या फिर शॉर्टकट ये है कि कंट्रोल ए दबाइए <clears throat> तो ये ऑल सिलेक्ट हो जाएगा। देन इसके बाद यहाँ पर क्लिक कीजिए, मान लीजिए यहाँ से हम कलर कोई सा और रखना चाहते हैं, येलो रख देते हैं। देखिए ये कलर दिख भी रहा होगा आपको, एंड एंटर करते हैं तो ये कलर यहाँ आ चुका है। इसके बाद यहाँ साइज़ दे रखी है, इसको आपको बीच में रखना है, कहाँ रखना है, इस टाइप से आप डिसाइड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से हम फ़ॉन्ट को देख लेते हैं कि कौन से साइज़ का हमें फ़ॉन्ट रखना, किस टाइप का रखना है, तो यहाँ से फ़ॉन्ट भी आ जाएगा। इसके बाद ये सभी होने के बाद दोस्तों मान लीजिए यहाँ क्लिक कर देता हूँ, अब इसको उठा के मुझे यहाँ रखना है, तो वो कैसे करेंगे, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा move tool. Move tool use आ गया, यहाँ पर करेंगे इसको क्लिक, लेफ्ट क्लिक करके, तो लेफ्ट से आप यहाँ वहाँ कहीं पर भी रख सकते हैं। अब मान लीजिए इसकी साइज़ हमें और छोटी बड़ी करनी है, तो वहाँ तो सेवेंटी टू पूरा हो चुका टेक्स्ट, और भी हमें बड़ी छोटी करनी है तो हम यहाँ पर करेंगे कंट्रोल टी। कंट्रोल टी से ये सिलेक्ट हो जाएगी, बॉर्डर आ जाएगी। फिर शिफ्ट और अल्ट दबा के यहाँ पर हम राइट यहाँ से क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ जो कोना है इसको पकड़ लेंगे और यहाँ से खींचेंगे। एक सेकंड दोस्तों, ओ सॉरी, तो यहाँ पर हम शिफ्ट और अल्ट दबाएंगे, देन उसके बाद यहाँ पर आ जाएंगे।
क्या हो गया, ओके। तो ये इस टाइप से हम बड़ा छोटे यहाँ से कर सकते हैं दोस्तों। थोड़ा सा शायद हिंज में कोई प्रॉब्लम है दोस्तों, हाँ, तो ये यहाँ से हम इस टाइप से कर सकते हैं। ओके, तो ये बड़ा छोटा जैसा आपको करना चाहिए ये इस टाइप से आप इसमें यूँ कुछ भी कर सकते हैं, अपने हिसाब से डिज़ाइन मतलब देना है आपको एक तरीके से। तो ये देखिए मेरा नाम यहाँ पर आ चुका है, इस पर डबल क्लिक कीजिए या एंटर कीजिए, ये हट जाएगा। तो ये आ चुका है टेक्स्ट टूल का यूज़। तो टेक्स्ट टूल का बेसिकली इतना ही यूज़ है, इसके अलावा कोई यूज़ नहीं लगा मुझे दोस्तों। और आप भी जितना ज़्यादा यूज़ करेंगे उतना ज़्यादा हो सकता है इसका यूज़ आए आपको। तो आप अपने हिसाब से यूज़ करिए, फिर मुझे बताइए कमेंट में कैसा लगा। और आप नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और आप पुराने हैं चैनल पे दोस्तों और आप हमें अभी तक देख रहे हैं और साथ दे रहे हैं तो लाइक करिए अगर यू मेरी चैनल की वीडियो नो आपको पसंद आ रही है। तो मिलते हैं हम अगली वीडियो में। तो जय श्री महाकाल दोस्तों।